Hello and welcome back to all dear students, welcome to Career Planet. मेरा नाम शैली गुरवानी। चैप्टर पढ़ाने से पहले बोलूँगी please share, subscribe and like. तीसरा लेक्चर देख रहे हो, दो लेक्चर देख के आए हो तो शेयर कर दो। अगर अब तक चैनल सब, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दो, उसके बाद में शेयर कर दो और अच्छा लगे तो लाइक भी कर देना, ठीक है। बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि नया वीडियो आए तो आपको पता चल जाए, है ना। ये सब बोलना पड़ता है एक्चुअली। तो बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आते हैं कि आप सब्सक्राइब का बोलते नहीं हो, इसलिए सब्सक्राइबर बढ़ते नहीं हैं, आप बोला करो, बोला करो। तो चलो मैं बोलूँगी पहले सब्सक्राइब सब्सक्राइब सब्सक्राइब, ठीक है। फिर अच्छा लगे तो शेयर शेयर शेयर, और अच्छा लगे तो लाइक लाइक लाइक, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो लास्ट टर्न पे हमने सबसे पहला लेक्चर जब मैंने आपको d block का पढ़ाया था उसमें मैंने आपको कहा था कि आपको कॉन्फ़िगरेशन लिखना आना चाहिए, d block के तत्वों का, संक्रमण तत्वों का इलेक्ट्रॉनीय विन्यास लिखना आना चाहिए, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखोगे तो बहुत सारे क्वेश्चंस बनेंगे, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस में हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास से ही सिद्ध करेंगे कि भाई इसकी वजह ये है, इसकी वजह ये है, क्योंकि विन्यास ये। तो सारे एलिमेंट्स का कॉन्फ़िगरेशन आना चाहिए। डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है, ऐसा भी आ सकता है कि निम्न में से कौन सा प्रथम संक्रमण श्रेणी का है, सेकंड ट्रांजिशन सीरीज का है, थर्ड ट्रांजिशन सीरीज का है, तो वो याद करना आपको, ठीक है। सारे जिंगल आपको बता दिए, आ, सारे आपको क्या बोलते हैं गाने बना बना के दे दिए, तो जैसे भी आपको याद करना है सारे एलिमेंट्स याद करने। कॉन्फ़िगरेशन सिखा दिया है आपको, आप कौन कौन से ये बता दिए। फिर सेकंड क्लास में हमने पढ़ा था संक्रमण तत्वों के गुण, और मैंने कहा था दो तीन लेक्चर में कंटिन्यू यही चलेगा। आज भी हम वही डिस्कस करेंगे, properties of transition elements, संक्रमण तत्वों के गुण। अब क्या गुण है, क्या प्रॉपर्टीज है, तो देखो आज की जो प्रॉपर्टीज है उसमें हम डिस्कस करने वाले परिवर्तनशील ऑक्सीकरण अवस्था, variable oxidation state, enthalpy of atomization, कणन की एंथैल्पी, और गलनांक और क्वथनांक, ठीक है। और पिछली क्लास में हमने आपको पढ़ा दिया था परमाणु आकार और आयनन विभव, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन, क्वेश्चन फॉर्म में ही पूरा चैप्टर पढ़ाऊंगी। थियरी पढ़ने बैठोगे तो बोर हो जाओगे, बहुत ही बोर करेगा आपको ये, है ना। मैंने सारी NCERT की थियरी को क्वेश्चन में कन्वर्ट कर दिया है, तो आप क्वेश्चन फॉर्म में पढ़ो, आपको अच्छा भी लगेगा, याद भी होगा और आपको ध्यान रहेगा कि किस क्वेश्चन पे कितना जोर देना है, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं संक्रमण तत्वों के गुण। अब देखो फिजिकल प्रॉपर्टीज ही पढ़ रहे हैं, सभी संक्रमण तत्व हार्ड है, लेकिन जिंक को छोड़ दो, कैडमियम को छोड़ दो, मरकरी को छोड़ दो, सभी संक्रमण तत्व क्या है, तो हम कहेंगे सभी संक्रमण तत्व बहुत कठोर है क्योंकि धातु है, लेकिन कौन कठोर नहीं है, तो तुम कहोगे जिंक नहीं है, कैडमियम नहीं है, मरकरी नहीं है। क्यों? तो जिंक में थ्री डी टेन विन्यास है, d block भाग ही नहीं लेगा बंद बनाने में, कैडमियम में फोर डी टेन है और मरकरी फाइव डी टेन है। हमने तो पहले ही पढ़ा संक्रमण तत्व बोलो ही मत, जिंक कैडमियम मरकरी को संक्रमण तत्व नहीं बोलेंगे क्योंकि न तो इनमें डी खाली है न इनके आयनों में डी खाली है ना। तो इनको छोड़ के सबके आ, सारे के सारे क्या है, हार्ड है, ये सॉफ्ट है, इनके बॉइलिंग पॉइंट मेल्टिंग पॉइंट भी कम होते हैं। क्यों? क्योंकि डी पूरा भरा होने की वजह से डी कक्षक के इलेक्ट्रॉन बंध निर्माण में भाग नहीं लेते, इस वजह से, ठीक है। फिर गलनांक क्वथनांक संक्रमण तत्वों के उच्च होते हैं। क्यों उच्च होते हैं? तो हम कहेंगे इनमें N minus one D electrons भी धात्विक बंध बनाने में भाग लेते हैं, इसलिए गलनांक क्वथनांक उच्च है। भाई इनमें ज़्यादातर कैरेक्टर जो है वो डी में अनपेड इलेक्ट्रॉन की संख्या ज़्यादा होने के कारण है। इनका एन माइनस वन डी कक्षक का इलेक्ट्रॉन भी क्या करता है, बंध बनाने में भाग ले लेता है। तो हमेशा तो बाह्यतम कोश ही भाग ले रहा था, तो बाह्यतम कोश तो एस वाला है, तो वो तो भाग लेगा ही, एन माइनस वन डी कक्षक भी लेगा। और डी में बहुत सारे इलेक्ट्रॉन है, अयुग्मित अयुग्मित तो डी के पांच अयुग्मित ला सकते हो, और एस के आगे जंप करा दो तो दो एस के और डी के पांच, अधिकतम सात बंध आप इनसे बनवा सकते हो, ठीक है। तो फिर डी कक्षक के इलेक्ट्रॉन भी बंध निर्माण में भाग लेते हैं, तो फिर मजबूत हो जाएगा, बहुत सारे बंध बनाएगा, मजबूत होगा, मजबूत होगा तो पिघलाओगे कैसे? ज़्यादा गर्म करोगे तो ज़्यादा गर्म करोगे तो पिघलेगा ना, तो पिघलाने के लिए दी गई ऊष्मा क्या होती है, गलनांक, तो मेल्टिंग पॉइंट हाई है, क्लियर। और इसमें क्यों कम है तो मैंने बता दिया। अब देखो कहीं कहीं कुछ गड़बड़ होगी, देखने में भी आप जनरल ट्रेंड तो हम पढ़ लेते हैं, ऐसा ऐसा होना चाहिए, फिर धरातल पे जाके देखते तो ऐसा तो है ही नहीं, है ना। मान लो कि कोई आपको मैप दे दिया, है ना, कोई नक्शा दे दिया और आपको कहा भैया जंगल है, यहाँ गांव है, यहाँ बस्ती है, यहाँ ये है और यहाँ बढ़िया सा स्कूल खोल, तो वहाँ देख के तो बहुत अच्छा लग रहा है कि हाँ मैप के हिसाब से सब कुछ सही है ना। अब अपन जाके देखते हैं तो पता चला कि हाँ ठीक है, यहाँ जंगल भी है, गांव भी है, बस्ती भी है, सब कुछ है, लेकिन आप जो हमें बता रहे हो वहाँ तो पीछे गंदा नाला बना हुआ है या कब्रिस्तान बना हुआ है, खोल दोगे क्या? तो धरातल पे ग्राउंड में काम क्या होता है, अलग होता है ना। ये एग्जाम्पल से तो आज ही मैंने कहीं सुना था किसी के मुंह से ये, तो ग्राउंड में काम अलग होता है। जब आप वहाँ पे जाओगे, विजिट करोगे तो आपको लगेगा यार बात तो अलग चल रही, और वैसे बोलने में तो बात सही थी, है ना। तो देख के लगता है कि हाँ भाई ठीक है, क्या लगता है मतलब डी वन है, डी टू है, डी थ्री है, डी फोर है, डी फाइव है, तो हम कहेंगे हाँ प्रथम संक्रमण श्रेणी में डी फाइव तो मुझे एम एन में मिलेगा, है ना। सेकेंड संक्रमण श्रेणी में तो मैं कहूँगी टी सी में मिलेगा। तो इन दोनों में तो डी फाइव सबसे ज़्यादा है, तो इनके मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होने चाहिए। लेकिन डेटा कहता है कि नहीं, ग्राफ अचानक से गिर जाता है। मैंगनीज और टेक्नीशियम टीसी अचानक से इनका ग्राफ गिर जाता है और गलनांक जो है वो कम होता है, हाईएस्ट नहीं होते, जबकि डी अनपेड हाईएस्ट होते हैं। धरातल पे बात अलग है, फील्ड पे बात अलग थी, देखने में और सुनने में तो सही लग रहा था, वजह जानते। देखो तो केवल मैंगनीज और टेक्नीशियम को छोड़ दे तो सारे transition elements जिनमें भी डी फाइव कॉन्फ़िगरेशन है उनके गलनांक उच्च है। और उसके बाद तो डी में डी फाइव अधिकतम हो गई अनपेड, उसके बाद D six, D seven, D eight, तो डी में बच्चे पांच कक्षक ही तो होते है कि नहीं। अगर मैं कहूँ कि डी में कक्षकों की संख्या बताओ तो तुम कहोगे कि भाई डी में तो पांच ही कक्षक होते, है ना। तो बच्चे अगर पांच कक्षक होते हैं तो पांच अयुग्मित इलेक्ट्रॉन भर दूं तो अधिकतम बंध, लेकिन अगर अब मैं युग्मन चालू कर दूं तो बंधों की संख्या क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। अब अगर युग्मन कर दिया, बंधों की संख्या कम हो गई तो तो गड़बड़ हो जाएगी ना, गलनांक कम होने लगेगा क्योंकि धात्विक बंध कम होंगी। ठीक है, अब मैंगनीज और टेक्नीशियम इसके एक्सेप्शन निकले। अब मैंगनीज अपवाद है, कॉन्फ़िगरेशन तो बोल रहा है three D five four S D में पांच अधिकतम अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, लेकिन गलनांक कम है। कारण तो ये कह रहा है थ्री डी फाइव वैसे ही हाफ फिल्ड है, ये अपने आप में ही स्टेबल है, तो ये बंध बनाता ही नहीं है ना। अब नहीं बना रहा तो हम क्या कर सकते हैं, बना देता तो हम कहते हैं हाईएस्ट गलनांक है, वजह तो थी हाईएस्ट गलनांक की, हाईएस्ट मेल्टिंग पॉइंट की, बट अपने आप में स्टेबल है, बॉन्ड बना ही नहीं रहा ज्यादातर, तो फिर इसके धात्विक बंध क्या है, दुर्बल है, है ना। दुर्बल प्रबल मतलब जितने ज्यादा बंध बनाएगा तो मजबूती आएगी, इंटरेक्शन करता ही नहीं है। मैंगनीज कह रहा है कि मैं अकेला ही ठीक हूँ, मेरा कॉन्फ़िगरेशन तो हाफ फिल्ड है, मैं स्टेबल हूँ, तो पड़ोसी मैंगनीज से इतना इंटरेक्शन नहीं है, इतना आकर्षण नहीं है, इतने मजबूत बंध नहीं बना रहा, तो फिर बंध ही नहीं बना पाएगा, बंध वीक रहेंगे, कम बंध बनाएगा, स्ट्रेंथ कम रहेगी, तो मेल्टिंग पॉइंट कम रहेगा। तो सडन जो तुम्हें, अ, ग्राफ गिरता हुआ दिखेगा, अगर आप NCERT में ग्राफ को स्टडी करोगे, देखो दिख रहा है ना बच्चों, ये ग्राफ अगर अपन सडन स्टडी करें, देखो ये टाइटेनियम, ये वेनेडियम, ये क्रोमियम, यहाँ तक तो हाईएस्ट गया, ये है एमएन, यहाँ नीचे गिरा, फिर एमएन के बाद फिर बढ़ा, आयरन कोबाल्ट निकल तक बढ़ा है, फिर कॉपर जिंक में गिरा। यहाँ देखो ये जिरकोनियम, नियोबियम, मॉलिब्डेनम तक तो गया, टेक्नीशियम में अचानक से आके गिर गया, है ना, फिर बढ़ना शुरू हो गया। बात समझ में आ रही? तो ये अचानक से जो गिरा है ना बच्चे, ये यहाँ गिरा है, यहाँ तो एमएन में गिरा है और यहाँ कहाँ गिरा है, टेक्नीशियम। तो यहाँ तो नहीं गिरा पांचवें नंबर पे, देखो है ना, क्या था, ला हफ्ता वर्णा, लैंथेनम, ऑफमियम, टेंटेनल और टंगस्टन, टेंटलम और टंगस्टन, तो ये तो हाईएस्ट दिखा रहा है, तो टंगस्टन में नहीं गिरा, सिर्फ गिरा अचानक से किसमें, तो हम कहेंगे एमएन और टीसी। हमें जो दो अपवाद दिखे इसके, वो अपवाद हमें क्या दिखे मेल्टिंग पॉइंट में, है ना, गलनांक के अपवाद क्या दिखे, तो हम कहेंगे मैंगनीज में अचानक से गिर जाता है और टेक्नीशियम में अचानक से गिर जाता है। ठीक है, ध्यान से पढ़ना, क्योंकि अगर जनरल ऐसे ही पढ़ लिया ना कि हाँ भाई ठीक है, डी में जितने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन होंगे, डी में जितने ज़्यादा अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होंगे, धात्विक बंधों की संख्या अधिक होगी, धात्विक बंध अधिक होगी तो आकर्षण प्रबल होगा, है ना, अन्योन्य क्रिया ज़्यादा होगी तो मजबूत होगा। तो आप ऐसे सोचोगे तो आपका आंसर मैंगनीज आएगा, सेकेंड ट्रांजिशन सीरीज में टेक्नीशियम आएगा और थर्ड में टंगस्टन। तो टंगस्टन तो वैसे भी हम पढ़ते हैं हार्डेस्ट से कठोरतम आपको धातु मिलेगा, तो वहां तो चल, चल जाता है। लेकिन अगर डिटेल में नहीं पढ़ोगे, अगर मैग्नीशियम टेक्नीशियम ये ग्राफ वाइज स्टडी नहीं किया, ये ग्राफ तो गिरा है, तो फिर तुम्हारा नीट और जेई निकालना मुश्किल है। क्योंकि NEET-JEE मतलब लाइन टू लाइन NCERT पढ़ना, जहां छोड़ा नहीं वो क्वेश्चन बना नहीं, और क्वेश्चन बना और वहां गड़बड़ हुई। ठीक है, यहाँ तक की बात क्लियर है, समझ में आ गया? तो इतना आपको ध्यान रखना है, मैंगनीज अपवाद चल रहा है, टेक्नीशियम अपवाद चल रहा है, है ना, ये इतना ज़्यादा इंटरेक्शन नहीं शो करते हैं इसलिए, ठीक है। अब किसी भी श्रेणी में धातुओं के गलनांक डी फाइव पे अधिकतम है, तो हम कहेंगे हाँ क्रोमियम भी अपवाद था, वैसे तो क्रोमियम भी तो थ्री डी फाइव होता है बच्चे, तो क्रोमियम में तो देखो आपको हाईएस्ट मिल रहा है, यहाँ देखो मॉलिब्डेनम यहाँ पे भी हाईएस्ट मिल रहा है, या टंगस्टन तो हाईएस्ट है, ठीक है। तो यहाँ कोई दिक्कत नहीं है, सिर्फ दिक्कत कहाँ है, मैंगनीज में, टेक्नीशियम में, याद रखना। क्लियर है? आगे बढ़ जाऊँ तो मेल्टिंग पॉइंट वाला सारा कॉन्सेप्ट क्लियर। नेक्स्ट आता है तुम्हारे पास एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन, परमाणुवीयकरण की ऊष्मा। इससे आप क्या समझते हैं? तो देखो एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, कणन की एंथैल्पी, है ना। एटोमाइजेशन भी ठीक है, लेकिन कहीं कहीं जगह आपको कणन भी दिया हुआ है, कण बनाओ, कणन की एंथैल्पी, एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन, परमाणुवीयकरण की ऊष्मा। अब ये क्या कहना चाह रहा है? तो ये कह रहा है मान लो आपके पास एक धातु क्रिस्टल है, ठीक है भाई, मान लेते हैं हमारे पास एक मेटालिक क्रिस्टल है, हमारे पास एक धातु क्रिस्टल है, ठीक है। अब धातु क्रिस्टल में यहाँ धातु परमाणु, तो हम कहेंगे यहाँ भी धातु क्रिस्टल है, यहाँ धातु परमाणु है, ठीक है। और धातु परमाणु के मध्य तो मैं कहूंगी धात्विक बंध है, धातु क्रिस्टल, धातु परमाणु और धातु परमाणु के बीच में क्या दूंगा, धात्विक बंध है, इंटरेक्शन तो है। अब मैं क्या चाह रही हूं कि धातु क्रिस्टल में से धातु परमाणु को बाहर निकालो, है ना, मेटालिक एटम को बाहर निकालो। जैसे आयनन विभव पढ़ते थे ना, इलेक्ट्रॉन बाहर निकलते थे, आपको एक एक एटम जो है धातु परमाणु को गैसियस स्टेट में लाना है, है ना, गैसीय अवस्था में सिंगल मेटल एटम को क्या करना है, बाहर लाना है, ठीक है। तो हम कहेंगे हीट सप्लाई कर दो, है ना, आप इस क्रिस्टल को गर्म करना शुरू कर दो, ऊष्मा देना शुरू कर दो, हीट सप्लाई कर दो, है ना। जैसे ही हीट सप्लाई करोगे मेटालिक एटम एक दूसरे से इनके बंध टूटेंगे, फ्री होना स्टार्ट होंगे, है ना, वॉलेटाइल होंगे, वाष्पशील बनेंगे, वेपर स्टेट में आएंगे, गैस स्टेट में बाहर आ जाएंगे, ठीक है। तो ये जो हीट सप्लाई करते हो, इस हीट सप्लाई को क्या कहते हैं, तो इसे हम कहते हैं कणन की एंथैल्पी, एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन। बात समझे क्या कहना चाह रहा है, कणन की एंथैल्पी क्या है, तो ये कह रहा है धातु क्रिस्टल है कि नहीं, तो हम कहेंगे हाँ है। धातु क्रिस्टल में धातु परमाणुओं के मध्य कौन सा बंध है, धात्विक बंध है, इंटरेक्शन है, बिल्कुल है। अब मैं चाहती हूँ इन सबको खुला करो, छोड़ो, खुलवाओ इनको, सारे धातु परमाणुओं को एक दूसरे से अलग करो, तो आप कहोगे अलग तो करवा देंगे, आप सप्लाई कर दो, है ना। तो केमिस्ट्री में हम क्या सप्लाई करते हैं, हीट तो सप्लाई करते, एनर्जी सप्लाई करते। तो जो एनर्जी हम सप्लाई करेंगे, कितनी एनर्जी हम सप्लाई करेंगे, उसे क्या बोलेंगे, कणन की एंथैल्पी, एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन। तो परिभाषा लिखनी है कि कणन की एंथैल्पी क्या है, तो आपको लिखना है धातु क्रिस्टल, धातु क्रिस्टल में से धातु परमाणु को, धातु क्रिस्टल में से धातु परमाणु को गैसीय अवस्था में, है ना, आपको बाहर लाना है उसको, लेकिन गैसीय अवस्था में, गैसीय अवस्था में मुक्त कराने के लिए, फ्री कराओ उसको अपने घर से, है ना, मुक्त, अ, अ, मुक्त गैसीय अवस्था में मुक्त कराने के लिए, फ्री करने के लिए, मुक्त कराने के लिए दी गई एंथैल्पी, दी गई एंथैल्पी कणन की एंथैल्पी, एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन, कणन की एंथैल्पी कहलाती है, एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन कहलाती है। आपके पास मेटल का क्रिस्टल है, मेटल एटम है, इतनी हीट सप्लाई करो कि मेटल एटम जो है वो गैसियस स्टेट में आउट हो जाए, बाहर आ जाए। तो जितनी हीट, जितना खर्चा आपका लगेगा, उस खर्चे को, उस हीट सप्लाई को हम क्या कहेंगे, एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन। क्योंकि अब क्वेश्चन आएगा कणन की एंथैल्पी बताओ ज़्यादा है कम है, तो पता तो होना चाहिए होती क्या है। इतनी बात क्लियर है। एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन क्या होती है, कण प्राप्त करना है, परमाणुीयकरण की ऊष्मा, ऊष्मा तुम दे दो परमाणु तुम्हें मिल जाएगा। कहाँ से लाएंगे, धातु क्रिस्टल से लाएंगे। तो, तो बंधा हुआ है ना, तो मैं तभी तो एनर्जी मांग रहे हैं, बंधा हुआ है ना धातु एक बंध से मजबूत है, तो बहुत ज़्यादा एनर्जी दे दो आ ही जाएगा। अब इसमें क्वेश्चन देखते हैं, इसके, अ, अपन क्या बोले कंपैरिजन देखते हैं। तो देखो वापस, अच्छा हिंदी की NCERT में मैंने चेक किया, ये थोड़ा गड़बड़ दिया हुआ है, है ना। देखो कणन की एंथैल्पी, एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन, ये जो सबसे नीचे वाली लाइन है ना, ये 3D की है, कणन की एंथैल्पी है ना। अब मेरे पास, मैंने तो ऑनलाइन जो NCERT देखी थी उसमें कुछ गड़बड़ थी। ये सबसे नीचे वाली बेटा 3D की, ऊपर वाली 4D की है और ऊपर वाली 5D की, और वैसे लिखा भी, तो थोड़ा ध्यान से देखना कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं। तो 3D की कणन एंथैल्पी कम है, 4D की ज़्यादा है और 5D की और ज़्यादा है। तो भाई 3D से 4D में आते हो तो परमाणु कक्षक या मैं क्या बोलूँ बाह्यतम कोश तो एक इकाई से बढ़ेगा। 3D का बाह्यतम कोश क्या है 4s, तो 4D का बाह्यतम कोश क्या है 5s। तो मैं तीसरी, सॉरी, प्रथम संक्रमण श्रेणी 3D से 4D में आती हूँ, दूसरी संक्रमण श्रेणी में आती हूँ, तो बाह्यतम कोश तो एक इकाई से बढ़ता है, लेकिन आकर्षण प्रोटॉन तो अचानक से 18 बढ़ा देते हो ना, तो क्या प्रोटॉन तो अठारह बढ़ा देते हैं। और फोर डी से फाइव डी तो उसमें तो प्रोटॉन अचानक से बत्तीस बढ़ जाता है। और फोर डी और फाइव डी में तो लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन भी आता है, लैंथेनॉइड संकुचन भी आता है कि फाइव डी का आकार अचानक से छोटा हो जाता है। फाइव डी फोर डी लगभग बराबर ही, लेकिन फाइव डी में प्रोटॉन जो है वो बत्तीस बढ़ गए, तो उनको तो भारी काम है, उनको अलग नहीं कर पाओगे। तो ये डेटा देख के, ये ग्राफ देख के मुझे लग रहा है कणन की एंथैल्पी थ्री डी की तो कम है, फोर डी की ज़्यादा है, मतलब थ्री डी से मजबूत फोर डी लग रहा है, और फोर डी से ज़्यादा फाइव डी है तो फाइव डी और मजबूत लग रहा है। ठीक है, अब ये कहना है कि देखो शुरू में तो बढ़ रही है ना, तो हम कहेंगे हाँ, तो जैसे जैसे डी कक्षक में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ेगी, धात्विक बंधों की संख्या बढ़ेगी, और धात्विक बंधों की संख्या बढ़ेगी, अन्योन्य क्रिया बढ़ेगी। एटम के पीछे अन्योन्य क्रिया मतलब इंटरेक्शन है ना भाई। आप अगर क्लास में बैठे हो तो आसपास के लोगों से बात कर रहे हो तो आपका इंटरेक्शन है, और आप किसी से बात ही नहीं कर रहे हो तो आपका इंटरेक्शन है ही नहीं, उसी को अन्योन्य क्रिया बोल रहे हैं यहाँ पे। ठीक है, तो मेरे पास धातु क्रिस्टल है, अब एक ही डी वन ही है, एक ही इलेक्ट्रॉन है डी में, तो कहेगा एक बंध बना लेते धात्विक, डी टू है तो कहेगा दो बना लेते, डी फाइव है तो कहेगा अधिकतम पांच बना लेते। तो जनरल डेटा तो ये है, लेकिन जब हम डिटेल में जाके स्टडी करते हैं, जैसे मेल्टिंग पॉइंट में डिटेल में स्टडी किया तो वैसे थियोरेटिकली तो एम एन ज़्यादा आना चाहिए था, बट अचानक से गिर गया, टेक्नीशियम ज़्यादा आना चाहिए था तो अचानक से गिर गया, है ना। लेकिन यहाँ पे ये कह रहा है कि भाई देखो प्रथम संक्रमण श्रेणी के लगभग मध्य में, है ना, तो मध्य में डी इलेक्ट्रॉन हाईएस्ट होते, तो उच्च कणन एंथैल्पी है। क्यों? क्योंकि इंटरएटॉमिक अट्रैक्शन, प्रबल अंतर परमाणु आकर्षण जो है वो ज्यादा होंगे, तो जितने ज्यादा इंटरेक्शन उतनी एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन। तो जनरली जितने ज्यादा अनपेयर्ड डी इलेक्ट्रॉन होंगे कणन एंथैल्पी का मान ज्यादा होगा। क्यों? धात्विक बंध ज्यादा होंगे। आप जितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रखोगे तो आपका इलेक्ट्रॉन पड़ोसी का इलेक्ट्रॉन ट्रांजिशन करेगा, दोनों के बीच में आ, क्या रहेगा, मूवमेंट चलेगा, तो इंटरेक्शन रहेगा, है ना। भाई आपके घर में एक बच्चा है, पड़ोसी घर में एक बच्चा है, तो दोनों बच्चे क्या है, आप भले ही बात नहीं कर रहे हो, दोनों बच्चे क्या करेंगे, बात करेंगे, बात करेंगे तो क्या होगा, आपका उनके साथ इंटरेक्शन हो। अब आपके घर में चार बच्चे हैं, उनके भी घर में चार बच्चे हैं, तो इंटरेक्शन ज़्यादा हो गया ना, दिन भर ही वो मेल मिलाप चलता रहेगा। सिमिलरली अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आपके एक परमाणु के पास एक है, पड़ोसी वाले के पास भी एक है, है ना, आपके पास एक इलेक्ट्रॉन है अनपेयर्ड, पड़ोसी का मेरे पास भी एक है, <coughs> ठीक है, तो इंटरेक्शन चलेगा। दो दो है तो दो बार, तीन है तो तीन बार, तो जितने ज़्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन उतनी ज़्यादा एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन होती है। ठीक है, तो अभी तक तो हमें कोई अपवाद मिला नहीं। थ्री डी से ज़्यादा enthalpy of atomization four D, data यही कह रहा है, और फोर डी से ज़्यादा किसकी है, फाइव डी। तो मैं कहूँगी थ्री डी से मजबूत बंध फोर डी के होने चाहिए, और फोर डी से मजबूत बंध किसके होने चाहिए, फाइव डी के होने चाहिए। क्लियर है यहाँ तक का कॉन्सेप्ट? आगे बढ़े, अब देखो, प्रथम संक्रमण श्रेणी के तत्वों की तुलना में दूसरी और तीसरी सीरीज के तत्वों की एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन, कणन की एंथैल्पी ज्यादा है। इससे क्या सिद्ध हुआ? तो हम कहेंगे इससे सिद्ध हुआ कि भारी संक्रमण धातु, भारी मतलब फोर डी और भारी मतलब फाइव डी, तो भारी संक्रमण तत्वों में धातु धातु बंध जो है वो बहुत ज्यादा पाए जाते हैं। मोस्टली उनमें मेटल मेटल एटॉमिक बॉन्ड होंगे, मेटल मेटल मेटालिक बॉन्ड होंगे। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन क्या है, क्या कारण है कि संक्रमण तत्वों की कणन की एंथैल्पी, देखो मैं साइड हो जाती हूँ, स्क्रीनशॉट ले लिया करो, है ना, ताकि नोट्स अब टेलीग्राम पे आए या कभी आते हैं नहीं आते, लेट हो जाते हो, आपको भी पढ़ना है, डिलीट हो जाते हैं पुराने, तो उसमें आपको टेंशन नहीं है, आप स्क्रीनशॉट ले लो, आपका काम हो जाएगा। सो क्वेश्चन है आपके पास, क्या कारण है कि संक्रमण तत्वों की कणन की एंथैल्पी का मान उच्च होता है? Transition एंथैल्पी, transition elements की एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन बहुत ज्यादा है। तो आंसर मैंने अभी बताया, ज्यादा होगी। आप इतने सारे अनपेयर्ड डी इलेक्ट्रॉन लेके बैठे हो, तो संक्रमण तत्वों में बहुत ज्यादा क्या है, अनपेयर्ड डी इलेक्ट्रॉन है, जिससे जितने ज्यादा अनपेयर्ड डी इलेक्ट्रॉन होंगे उतने ज्यादा इंटरेक्शन होंगे। तो अन्योन्य क्रिया प्रबल है, अन्योन्य क्रिया प्रबल है मतलब आबंधन प्रबल है। अब बंध क्या है, बंध क्या है, कोई रस्सी तोड़ना है, है ना, या बंध क्या है, दो एटम एक दूसरे पकड़ा तोड़ना है। बंध मतलब ये तेरा इलेक्ट्रॉन मेरा इलेक्ट्रॉन बस यहीं रहेंगे, यहीं दोलन करेंगे, कहीं जाएंगे नहीं। तो ये कहीं नहीं जाएंगे ना, तो मैं अपनी जगह पे रहूंगा तो अपनी जगह पे रहेगा, तो मजबूती आएगी, यही तो है। अब तुम कहोगे मेरे तो चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, चारों दिशाओं में एक एक बंध बनाएगा, तो चारों एटम आपके पास पास रहेंगे, मूव नहीं करेंगे। आई बात समझ में? तो मजबूती आएगी चार एटम पास पास में, नहीं तो एक ही है तो फिर फर्क पड़ेगा, दो है तो ठीक है थोड़ा ज्यादा। तो जितने ज्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे उतना ज्यादा इंटरेक्शन होगा, बॉन्डिंग उतनी ज्यादा होगी, एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन ज्यादा होगी, बिल्कुल होनी चाहिए। तो फिर जिंक में तो न्यूनतम होनी चाहिए, तो बिल्कुल होनी चाहिए। जिंक जाते जाते क्या होगा, ऐसी टीवी कार में फेकोनी कुंजी, है ना, एसी एसी <coughs> का टेम्परेचर बढ़ा थर्टी। तो देखो first transition series S C TV car में फेकोनी कुंजी, तो जिंक आपका थ्री डी टेन चल रहा है, तो मैं कहूँगी यही नहीं डी में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, तो अगर डी में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है ही नहीं तो फिर आपके घर में लोग ही नहीं है, तो आप बाहर ही नहीं निकले, आप तो डी टेन घर के घर में ही खुश। तो जब इंटरेक्शन ही नहीं है तो आस पड़ोस से कोई संबंध ही नहीं है, तो सबको अलग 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 अलग। अब आस पड़ोस से कोई रिलेशन नहीं है, हर कोई अपने अपने घर में ठीक है, तो फिर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो फिर वो जिंक का क्रिस्टल खुल जाएगा, सॉफ्ट है, एक हथौड़ा पड़ा और टूट जाएगा, है ना। नहीं तो इंटरेक्शन होता है तो मजबूत होता है, बचा लेते हैं लोग। लेकिन जिंक कहेगा नहीं मेरे तो कोई इंटरेक्शन ही नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि मैं तो घर में ही सबके दो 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 इलेक्ट्रॉन भरे हुए हैं, सब अपने आप में ही मस्त है। एक एक होता तो पड़ोसी से इंटरेक्शन होता, बंद बंद थे, लेकिन दो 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 हैं तो कोई इंटरेक्शन ही नहीं।
तो इंटरेक्शन नहीं है, अन्योन्य क्रिया नहीं है, तो फिर बंध नहीं है, बंध नहीं है तो फिर मजबूती नहीं है, तो हल्का सा गर्म करो तो पिघल जाएगा। तो जिंक, कैडमियम, मरकरी तो देखो लिक्विड ही पहुंच गया, द्रव अवस्था में पाया जाता है। तो हम कहेंगे हाँ भाई इनकी एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन वैसे भी अपनी अपनी सीरीज में लोवेस्ट है। अब देखो प्रथम संक्रमण श्रेणी में स्कैंडियम से जिंक तक गए तो जिंक की एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन कम है, 126 ही है, है ना, बाकी की तो ज़्यादा होती है, इसकी कम है। क्यों? तो अभी आंसर बताया तो था, ये देखो 126 मैंने 200 से शुरू की थी, 200 से ऊपर थी सबकी, है ना। यहाँ पहुंचो, देखो ये दिख रहा है आपको बारहवां ग्रुप, बारहवें ग्रुप में देखो जिंक की एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन है ना, यहाँ पे देखो ये वाला जिंक की एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन 100 से थोड़ी ज़्यादा आ रही है, तो, तो क्या ही रहा बेचारा 126 ही। तो हम कहीं नहीं भाई, आंसर तो हमें पता ही है क्या भाई, आंसर बताए ना, जिंक में क्या समस्या है, तो हम कहेंगे भाई जेड एन में क्या है, जिंक का इलेक्ट्रॉनीय विन्यास। देखो मैंने पहले ही कहा था विन्यास याद होंगे, सारे क्वेश्चन विन्यास पे बेस्ड होते हैं। तो जेड एन का इलेक्ट्रॉनीय विन्यास थ्री डी टेन है, या ऐसे लिख दो argon four S two three D ten है, ठीक है, अर्थात डी कक्षक पूर्ण पूरित है, है ना, अंदर वाला डी कक्षक जो है एक कम चलेंगे ना, चार एस पे थ्री डी की बात चल रहा है, तो एन माइनस वन डी कक्षक पूर्ण पूरित है, तो हम कहेंगे डी टेन है, पूरा भरा हुआ है, तो पूर्ण पूरित है मतलब इसको बंद बनाने की पड़ी ही नहीं है ना। यह अन्योन्य क्रिया अन्य परमाणुओं के साथ कोई इंटरेक्शन दिखाएगा ही नहीं, ठीक है। तो यह क्या लिखूं मैं इसको, यह आसपास के परमाणु या अन्य परमाणुओं के साथ, अन्य परमाणुओं के साथ अन्योन्य क्रिया करके, इंटरेक्शन करके बॉन्ड नहीं बनाएगा, इसको जरूरत ही नहीं है, ठीक है। तो अन्य परमाणुओं के साथ क्रिया, क्रिया नहीं लिखेंगे, इंटरेक्शन, चलिए इंग्लिश टर्म सही रहती है, इंटरेक्शन लिखना है मुझे हिंदी में, अन्योन्य क्रिया करके धात्विक बंध नहीं बना पाता है, है ना। डी को तो कम से कम काम में नहीं ले रहा है, एस को ले ले तो बात अलग है, ठीक है। धात्विक बंध नहीं बना पाता है, ठीक है, ज्यादा नहीं बना पाएगा, इसलिए ये मजबूत नहीं है, इसलिए एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन क्या है, कम है, ठीक है भाई। इसलिए कणन की एंथैल्पी, कणन की एंथैल्पी, एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन की वैल्यू जो है वो कम है। सीरीज ही आपकी 200-250 से ऊपर चल रही थी, ये 126 पे आके अटक गया। बात समझ में आ गया, ठीक है, क्लियर। तो ये हो गया आपका <clears throat> चलो आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखो जिंक का आईपी ज्यादा है तो बिल्कुल ज्यादा होगा। जिंक का कॉन्फ़िगरेशन क्या लिखा, तो हम कहेंगे हमने अभी जिंक का कॉन्फ़िगरेशन लिखा था ना, argon three D ten four S two, तो डी भी आपका पूरा भरा हुआ है, एस भी पूरा भरा हुआ है, स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन आप लेके बैठे हो तो इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा क्या, तो हम कहेंगे नहीं। तो जिंक के आईपी की वैल्यू ऐसे ही क्या होती है, ज़्यादा होती है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब क्वेश्चन है आपके पास, संक्रमण तत्व परिवर्तनशील ऑक्सीकरण अवस्था दर्शाते हैं, वेरिएबल oxidation state, है ना, मतलब फेरस है तो फेरिक भी है, ठीक है ना, टाइटेनियम प्लस टू है, टाइटेनियम प्लस फोर है, वेनेडियम तुम्हारा प्लस टू से चलेगा प्लस फाइव तक पहुंच जाएगा, है ना। एम एन को देख लो तो एम एन प्लस टू भी है, प्लस थ्री भी है, प्लस फोर भी है, प्लस सेवन भी है, फिर क्रोमियम वापस छः हो जाता है, है ना, निकल चार तक पहुंच जाता है, copper plus one, copper plus two, zinc plus two, ये क्या चल रहा है, बहुत सारे स्टेट है। तो एक बार लिखते हैं, देखो अगर हम चलें transition elements, पहली प्रथम संक्रमण श्रेणी ले रही हूँ, ठीक है, तो एस सी टी वी, ठीक है, स्कैंडियम, टाइटेनियम, वेनेडियम, क्रोमियम और एम एन, ठीक है, थोड़ा नीचे लिखते हैं, ऊपर भी मेरे को जगह चाहिए, तो हम लिखते हैं इसको first transition series scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, फिर आयरन, कोबाल्ट, निकल, और लास्ट में आएगा कॉपर और जिंक, ठीक है। अब देखो स्कैंडियम जो है ना बच्चे, स्कैंडियम को कॉन्फ़िगरेशन बोलो, इक्कीस है ना परमाणु क्रमांक, क्या लिखूं, आर्गन, से क्या है ना, स्कैंडियम में क्या लिखूं, आर्गन अठारह, फोर एस टू बीस, थ्री डी वन, ठीक है। और मैंने तुम्हें बताया था स्कैंडियम तीनों इलेक्ट्रॉन छोड़ देगा, इसको मतलब बच्चे चाहिए ही नहीं, ठीक है, तीनों छोड़ देता हूँ, आर्गन बन जाता हूँ। तो स्कैंडियम में वेरिएबल oxidation state नहीं, स्कैंडियम में सिर्फ एक ही ऑक्सीकरण अवस्था है प्लस तीन। जिंक में भी यही हाल है, है ना, जिंक अभी तुमने देखा three D ten four S two, तो जिंक कहेगा अगर छोड़ नहीं है तो दो इलेक्ट्रॉन छोड़ दूंगा, बाकी बात करो ही मत, ठीक है। कॉपर की बात करें तो देखो copper three D ten four S one, तो कॉपर कहेगा एक तो छोड़ दूंगा क्योंकि फुलफिल्ड है, एक और छोड़ देता है जलीय अवस्था में, है ना, लिक्विड स्टेट में से कॉपर सल्फेट, ठीक है, पानी के साथ होगा तो एक और छोड़ देगा, कॉपर प्लस टू में आएगा, बाद में बताऊंगी हाइड्रेशन एंथैल्पी का कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो हम कहेंगे चलो इसमें तो तीन है, अब इधर आओ, ये डी वन है तो ये डी टू है, तो हम कहेंगे हाँ ये three D two four S two, तो देखो एस के तो छोड़ नहीं है और दोनों इलेक्ट्रॉन भाग ले लेंगे तो अधिकतम ऑक्सीकरण अवस्था चार, नहीं तो एस के तो दो गई। फिर यहाँ आओ वेनेडियम, तो तुम कहोगे three D three four S two, तो प्लस टू तो होना ही है क्योंकि दो तो बनेगी। हाईएस्ट कितनी बनेगी अगर दोनों इलेक्ट्रॉन भाग ले ले, मान लो फोर एस भी आगे जंप कर गया है ना, तो आपके पास अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या हो गई पांच, ठीक है। तो अब पांच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं तो फिर अधिकतम ऑक्सीकरण अवस्था इसकी रहेगी पांच। क्रोमियम में आओ तो मैं कहूंगी ये three D five four S one हो जाता है, है ना। तो गैसियस स्टेट में फोर एस वन क्योंकि three D five half filled हो जाता है। अदरवाइज तो हम कहेंगे क्रोमियम आपका प्लस टू भी होता है, क्रोमियम जनरली प्लस थ्री होता है, और हाईएस्ट पहुंचोगे तो क्रोमियम प्लस सिक्स, ठीक है। फिर एम एन की बात करो तो M N three D five four S two, तो दो तो है ही एम एन की, प्लस टू तो हो गई हाईएस्ट। बाकी तुम कहोगे तो देखो प्लस फोर भी होता है, प्लस थ्री भी होता है, प्लस सेवन इसकी हाईएस्ट है, है ना। मैग्नेट पर मैग्नेट सेवन भी मिलेगी, सिक्स भी मिलेगी, लेकिन मैं मोस्ट कॉमन लिख रही थी तो होती। सिमिलरली एफ ई की बात करो तो तुम कहोगे अब गड़बड़ है, अब डी में इलेक्ट्रॉन का युग्मन चालू हो गया। देखो जब तक मेरे पास थ्री डी फाइव था ना तब तक मेरा टेंशन नहीं था, हम एस के इलेक्ट्रॉन को काम में ले लेते थे और थ्री डी के काम में ले लेते थे। तो जब तक ये एक दो तीन चार पाँच था तब तक तो अधिकतम इलेक्ट्रॉन थे अयुग्मित, तो पांच इसके दो एस के, टोटल कितने हो गए सात, तो एम एन की सात। लेकिन एम एन के बाद डी में इलेक्ट्रॉन पेयर अप होना शुरू हो गए, है ना। अब यहाँ युग्मन हो गया तो अब अनपेयर्ड तुम्हें चार ही दिखेंगे, तो ऑक्सीकरण अवस्था एक कम हो जाएगी, यानी ये छह तक जाएगा। फेरस होता है हमें पता ही, मोस्टली फेरिक भी होता है, लेकिन अधिकतम की बात करो तो ये छह तक ही जाएगा। फिर कोबाल्ट में तो मैं कहूंगी अभी इसका कॉन्फ़िगरेशन देखो, कोबाल्ट क्या है three D seven four S two, तो कोबाल्ट प्लस टू है सही, प्लस थ्री है, लेकिन अधिकतम की बात करोगे ना तो थ्री डी सेवन देखो, थ्री डी फाइव सिक्स और ये सेवन है ना, ये भी आपका भर गया। तो अब अधिकतम ऑक्सीकरण अवस्था की बात करें तो पांच ही दिखेगी, और कोबाल्ट पांच भी आपको कम ही मिलता है ना, इसको ब्रैकेट में डाल देते हैं, इसके कंपाउंड कम ही होते हैं, लेकिन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन के हिसाब से मान रहा है कि पांच होनी चाहिए। फिर निकल, तो देखो निकल में फिर पेयर अप हो गया, तो वन पेयर दो और एस के दो, तो मैं कहूँगी इसकी अधिकतम चार और निकल की प्लस टू तो होती है इस तरह से। तो देखो ऑक्सीकरण अवस्था को अगर आप ध्यान से देखो तो पहले जैसे जैसे डी में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ती है, है ना, इसको और नीचे ले आती हूँ प्लस सेवन को, जैसे जैसे अयुग्मित डी इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ती है ऑक्सीकरण अवस्था बढ़ना चालू हुई, तीन चार पाँच छः सात, और फिर जैसे जैसे डी में इलेक्ट्रॉन का युग्मन शुरू हुआ तो ये कम हो गई। तो देखो छः पाँच चार दो दो, आई बात समझ में। तो पहले तो बढ़ी, बाद में घटी। तो हम कहेंगे पहले डी कक्षक में इलेक्ट्रॉन अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ी, ऑक्सीकरण अवस्था बढ़ जाएगी, दो के बाद चालू करो। तो हम कहेंगे हाँ दो के बाद तीन, चार, पाँच, छः, सात, फिर एक एक करके घटाना चालू करो, क्योंकि अब युग्मन हो गया। तो अनपेयर्ड आपके कितने रह गए, डी में पाँच थे, अब कितने रह गए चार, दो एस के तो छः, है ना, फिर पाँच, चार, दो और दो। कॉपर होता नहीं प्लस तीन, इसलिए इसलिए मैंने कोबाल्ट को भी प्लस पाँच डाला ब्रैकेट में, क्योंकि जनरली कंपाउंड देखने को मिलते नहीं कोबाल्ट के, है ना, कोबाल्ट के प्लस चार में मिल जाएंगे, प्लस तीन में सबसे ज़्यादा मिलते हैं, इसलिए। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत है नहीं। अब आपसे पूछेगा नहीं इसको थियरी में आंसर लिखो कि भाई क्या रीज़न था, क्या रीज़न था, रीज़न ओहो लिखना पड़ेगा क्या, तो ठीक है इसका रीज़न लिख लेते हैं। क्या लिखेंगे भाई, संक्रमण तत्वों में परिवर्तनशील ऑक्सीकरण अवस्था का कारण बताओ। तो आपको बताना है कि देखो रीजन क्या है, संक्रमण तत्वों में कौन कौन से कक्षक के इलेक्ट्रॉन बंध बनाने में भाग लेंगे, तो हम कहेंगे कि भाई जनरली बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन बंध बनाने में भाग लेते हैं, तो संक्रमण तत्वों का बाह्यतम यानी कि एनएस, लेकिन संक्रमण तत्वों में डी भी भाग ले लेता है, डी कक्षक के इलेक्ट्रॉन भी क्या करते हैं, बंध बनाने में भाग लेते हैं, क्योंकि अनपेयर्ड है ना। तो एनएस व एन माइनस वन डी कक्षक है ना, संक्रमण तत्वों में N S one minus one D कक्षक दोनों के इलेक्ट्रॉन, ठीक है, दोनों के इलेक्ट्रॉन्स बंध बनाने में भाग लेते हैं। ओके, मतलब तुम सोचो कि एस के तो जाएंगे शुरू से, एस ने तो दो त्याग दिए, मान लो छोटी ऑक्सीकरण अवस्था है तो एस के तो दोनों गए, तो छोटी ऑक्सीकरण अवस्था है तो आयनिक बंध बन जाएगा, तो प्लस टू तो सब में थी सही, है ना, तो दोनों कक्षक के इलेक्ट्रॉन बंध बनाने में भाग लेते हैं, ठीक है। लेकिन एस के काम में लेने के बाद में अनपेयर्ड डी वो भी कहेगा मैं भी बंध बनाऊंगा, तो वेरिएबल तो होगी सही। अब क्यों ऐसा हुआ कि एस के गया तो डी कह रहे मेरे को भी बंध बनाना है, तो हम कहेंगे इन दोनों में एनर्जी गैप, ऊर्जा अंतराल क्या है, कम है। क्यों भाग ले रहे दोनों, तो आपको बताना है चूंकि एन एस व एन माइनस वन डी कक्षक, मतलब आपका एक तो बाह्यतम कोश का एन एस और एक अंदर वाला ले लो एन माइनस वन डी कक्षक, दोनों में ऊर्जा अंतराल कम होता है, ठीक है, दोनों ऑर्बिटल्स में एनर्जी का डिफरेंस, ऊर्जा अंतराल जो है वो कम होता है, ठीक है, ऊर्जा अंतराल कम होता है, इसलिए दोनों कक्षकों के इलेक्ट्रॉन इसलिए इन दोनों कक्षकों के इलेक्ट्रॉन बंध बनाने में भाग लेते हैं। ठीक है भाई, इन दोनों कक्षकों के इलेक्ट्रॉन्स बॉन्ड फॉर्मेशन बंध बनाने में भाग लेते हैं। ठीक है, है ना, इसलिए ये परिवर्तनशील ऑक्सीकरण अवस्था दर्शाते हैं, वेरिएबल oxidation state शो करते हैं। इतनी बात क्लियर है कि भाई क्यों है वेरिएबल, तो हम कहेंगे भाई देखो एन एस तो गया गया, एन माइनस वन डी भी गया, दोनों जा रहे हैं तो वेरी तो करेगा। तो परिवर्तनशील ऑक्सीकरण अवस्था, वेरिएबल oxidation state, परिवर्तनशील ऑक्सीकरण अवस्था दर्शाते हैं। ठीक है भाई, चलो मान लेते हैं, एक वजह तो ठीक लग रही है, परिवर्तनशील ऑक्सीकरण अवस्था दर्शाते हैं। अब आपको बताना है कि देखो स्कैंडियम से Zn है ना, स्कैंडियम में क्या था थ्री डी वन से Zn नहीं सॉरी एम एन, एम एन क्या था तो हम कहेंगे थ्री डी फाइव तक डी कक्षक है ना, स्कैंडियम से एम एन तक एन माइनस वन डी कक्षक में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ती है। तो हम कहेंगे हाँ बात तो सही है, अगर मैं स्कैंडियम से एम एन तक जाऊं तो फिर डी कक्षक में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन्स की संख्या तो बढ़ रही है। ठीक है, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन्स की संख्या बढ़ती। अब बच्चे अगर इनमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की संख्या बढ़ रही, स्कैंडियम से एमएन तक गए, एन माइनस वन डी कक्षक में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की संख्या बढ़ रही है ना, तो हम कहेंगे ऑक्सीकरण अवस्था बढ़ेगी। ठीक है, अतः ऑक्सीकरण अवस्था बढ़ती। तो हमने देखा ही था तीन से शुरू हुई सात तक गई, अतः ऑक्सीकरण अवस्था बढ़ती है। कितनी बढ़ती है तो हम कहेंगे भाई देखो तीन से शुरू हुई थी और कहां तक गई थी तो सात तक गई थी। इसके बाद तो एम एन के बाद तो डी में इलेक्ट्रॉन का युग्मन प्रारंभ हो गया, तो एक एक घटाते भी तो गए थे आप, तो हम कहेंगे क्रोमियम में तो सीधी छह हो गई थी, है ना। तो आपको बताना है इसके बाद की बात है ना।
ठीक है, तो स्कैंडियम से एमएन तक तो बढ़ी थी, इसके बाद तो हम कहेंगे आफ्टर दैट, इसके पश्चात एन माइनस वन डी कक्षक में इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग चालू हो जाती है, है ना। एन माइनस वन डी कक्षक में इलेक्ट्रॉन्स का युग्मन प्रारंभ हो जाता है। ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स पेयर अप स्टार्ट कर देते हैं, इलेक्ट्रॉन्स का युग्मन प्रारंभ हो जाता है। ठीक है भाई, मान लेते। तो पहले तो बढ़ रही थी, इसके बाद डी में क्या होगा, पेयर अप स्टार्ट हो गया, तो इलेक्ट्रॉन्स का युग्मन प्रारंभ हो जाता है, अतः ऑक्सीकरण अवस्था घटने लग जाएगी। तो हम कहेंगे ऑक्सीकरण अवस्था घटने लगती है। तो कोई ऐसा सवाल पूछ ले कि भाई मध्य में हाईएस्ट होती है, मिड में अधिकतम होती है, एंड में कम हो जाती है, स्कैंडियम में प्लस तीन है, तो सारे सवालों का जवाब यहीं से आना है, है ना। तो इसके बाद ऑक्सीकरण अवस्था घटने लगती। कॉपर वाला बाद में बताऊंगी, जलयोजन ऊर्जा से रिलेटेड है, उसको बाद में डिस्कस करेंगे इसी। ठीक है, अब oxidation state भी आपकी क्लियर। अब मान लो इसने आपसे सवाल पूछ लिया कि आप transition elements, संक्रमण तत्वों के उन यौगिकों के उदाहरण दे दो जिनमें जीरो oxidation state, शून्य ऑक्सीकरण अवस्था। तो लगे कंपाउंड भी बना रहा है, oxidation state जीरो है, पढ़ रखा है आपने। देखो कार्बोनिल पढ़े थे क्या, धातु कार्बोनिल, याद करो, मेटल कार्बोनिल, जब धातु हो और लीगेंड के रूप में सिर्फ कार्बन मोनोऑक्साइड हो, धातु हो लीगेंड के रूप में कार्बन मोनोऑक्साइड, विषैली गैस होती है, नीली ज्वाला के साथ जलती है, है ना, और न्यूट्रल है, उदासीन गैस, उदासीन ऑक्साइड, तो हम कहेंगे हाँ। और सबसे फेमस हमने पढ़ा tetracarbonyl nickel, N I C O whole four, pentacarbonyl iron F E C O whole five, है ना। फिर याद है बारह वाला था डोडेका कार्बोनिल ट्राई मैंगनीज, पढ़ा था हमने, ऐसे स्ट्रक्चर भी बनाए थे और इंपॉर्टेंट है, लास्ट ईयर जेई में था इस पे क्वेश्चन, है ना। फिर ये ऑक्टा कार्बोनिल डाई कोबाल्ट जीरो, इन सब में ऑक्सीकरण अवस्था कितनी है, जीरो। जितने भी कंपाउंड देख रहे हो, या निकल एक्स बराबर जीरो, ये जीरो, ये जीरो, क्योंकि निकल को एक्स मान लो प्लस चार इंटू कार्बन मोनोऑक्साइड न्यूट्रल है, उदासीन है, तो जीरो, ठीक है, तो एक्स बराबर जीरो आएगा ही। तो ये सारे, तो इन सब में transition elements का oxidation state तो हम कहेंगे जीरो, ठीक है। अब देखो अब लिखा है, मैंने लिखवा ही दिया तुम्हें, क्या लिखा था देखो, फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज में स्कैंडियम से एम एन तक गए तो एन माइनस वन डी कक्षक में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे। अब एन एस और एन माइनस वन डी कक्षक दोनों के इलेक्ट्रॉन अगर बंध निर्माण में भाग लेंगे तो ऑक्सीकरण अवस्था तीन से सात तक जाएगी। ठीक है, हमसे ऐसी मेहनत करवा ली, देखो लिखा हुआ ही था। अब एन माइनस वन डी कक्षक में इलेक्ट्रॉन्स का युग्मन एम एन के बाद प्रारंभ हो जाएगा, ऑक्सीकरण अवस्था घटने लगती है। ठीक है, ये हमने पढ़ लिया, जीरो oxidation state वाला भी पढ़ लिया। ठीक है ना, ऊपर नीचे कर देते हैं इसको। चलो नेक्स्ट देखो आपसे क्या कहा जा रहा है, आपको कुछ सवालों के जवाब देने हैं, डैश डैश लिखा हुआ। देखो संक्रमण तत्व अपनी निम्न ऑक्सीकरण अवस्था, मतलब ऑक्सीकरण अवस्था एक है, दो है, तीन है, तो कौन से कंपाउंड बनाते हैं, और उच्च ऑक्सीकरण अवस्था मतलब चार है, पांच है, छह है, सात है, तो कौन से कंपाउंड बनाते हैं, है ना। फिर उच्च ऑक्सीकरण अवस्था ये किन के साथ दर्शाते हैं, तीन सवाल। तो देखो निम्न ऑक्सीकरण अवस्था मतलब एक इलेक्ट्रॉन दो इलेक्ट्रॉन, तो अधिकतम तो सात है ना, जैसे मैंगनीज की सात थी, है ना, तो एक दो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर तो चलता है, भाई तुम मुझसे एक चीज ले लो, दो चीज ले लो तो ले लो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर तुम कहोगे पांच दे दो, छह दे दो, सात दे दो, तो हम क्या जाएंगे, नहीं बदले में आप भी कुछ दो, है ना, एक दो तो हम दे देते, ठीक है ना, मतलब पड़ोसी है और एक कप दूध दे दो, ठीक है ले जाओ, एक कप चाय पत्ती दे दो, नहीं चाय पत्ती महंगी है, शुगर दे दो, हाँ ठीक है, एक कप दूध ले लिया, एक कप शुगर ले लिया, ओके। लेकिन वो आ जाएगी नहीं ना, ऐसा करो मैडम एक कप दूध भी दे दो, एक कप चाय पत्ती भी दे दो, एक कप शुगर भी दे दो, और है ना एक कप आप घी भी दे दो, एक कप कोई एक्स चीज़ दे दो, वाई दे दो, तो यार बहुत ज़्यादा हो गया। तो थोड़े टाइम बाद क्या होगा, हम भी उसके घर में पहुँच जाएंगे, भाई साहब हमें भी एक बाउल ये दे दो, एक बाउल ये दे दो, एक बाउल ये दे दो, बोलेंगे ना, क्योंकि एक दो तो चलता है, तो एक दो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर चलता है, तो एक दो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर चलता है, तो जब इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है तो आयनिक बॉन्ड बनता है, जब इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है, स्थानांतरण होता है, तो आयनिक बॉन्ड बनता है। तो जब ये अपनी लोअर oxidation state दर्शाते हैं तो कौन से यौगिक बनाते हैं, तो हम कहेंगे इनके लोअर oxidation state में इनके जो यौगिक होंगे वो यौगिक है आयनिक यौगिक। संक्रमण तत्व निम्न ऑक्सीकरण अवस्था में क्या बनाते हैं, आयनिक यौगिक। उच्च ऑक्सीकरण अवस्था में चार पाँच छः सात, तो हम भी स्मार्ट ऐसा थोड़ा है, है ना, तो हम कहेंगे नहीं चार पाँच छः सात ज़्यादा ही देना पड़े, तो हम कहेंगे नहीं हम भी पहुंच जाएंगे, भाई अपन जैसा करते साझा कर लेते है कि नहीं, साझा कर लेते हैं, आप हमें एक चीज़ दे दो, हम आपको बदले में एक चीज़ दे देंगे, शेयर कर लेते हैं, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग। तो साझा करने से कौन सा बंध होता है, सहसंयोजक। ठीक है, अब उच्च ऑक्सीकरण अवस्था कब दर्शाएंगे, छह बंध बना रहा है, सात बंध बना रहा है, तो देखो एम एन सात ऑक्सीकरण अवस्था दर्शाएगा के एम एन ओ फोर, क्रोमियम की छह ऑक्सीकरण अवस्था हाईएस्ट पड़ी थी K two C R two O seven, है ना। तो जनरली आपको इनके फ्लोराइड्स मिलेंगे या ऑक्साइड्स मिलेंगे, तभी इनकी उच्चतम ऑक्सीकरण अवस्था आपको देखने को मिलेगी। तो फ्लोराइड्स ही आराम से बना लेते हैं, तो हम कहेंगे एक तो इनके फ्लोराइड और दूसरा हम बात करें तो भाई इनके ऑक्साइड, तो इनके फ्लोराइड और ऑक्साइड, फ्लोराइड और ऑक्साइड में ये अपनी हाईएस्ट oxidation state शो करते हैं, ठीक है। तो लोअर oxidation state में कंपाउंड आयनिक है, हायर oxidation state में कंपाउंड कोवेलेंट है। हायर oxidation state आपको देखने को मिलेगी फ्लोराइड्स में और ऑक्साइड्स में, ठीक है। K M N O four, K two C R two O seven, ये आपको सात और छह देखने को मिल जाती है, ठीक है। अब देखो निम्न ऑक्सीकरण अवस्था में इनके ऑक्साइड डैश होते हैं, मध्यवर्ती में डैश होते हैं, उच्च ऑक्सीकरण अवस्था में भी डैश होते हैं। कंप्लीट करो तो देखो, मतलब एक तो ये कहना चाह रहा है अम्लीय है, उभयधर्मी है या क्षारीय है। तो देखो अम्लीय, अम्लीय जैसे लुईस अम्ल की बात करूं तो लुईस अम्ल क्या जो इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण कर ले, तो अब ग्रहण करने की टेंडेंसी कम होगी, तो हम कहेंगे जब उसके पास इलेक्ट्रॉन देने की नियत ही नहीं होगी। जैसे मान लो के एम एन ओ फोर है, एम एन सात ऑक्सीकरण अवस्था में पहुंच गया, अब भाई सात सब कुछ तो दे दिया, अब क्या दूं, तो अब उसको देने की तो कोई नियत है नहीं, तो वो कहेगा नहीं अब मुझे तुम दे दो। तो अगर उच्चतम ऑक्सीकरण अवस्था है, अधिकतम ऑक्सीकरण अवस्था है, तो अब उसकी नेचर है एक्सेप्ट करने की, इलेक्ट्रॉन युग्म को अपनी तरफ ग्रहण करने की, भाई मुझे दे दो, तो हाईएस्ट oxidation state में अम्लीय प्रकृति होती है। तो उच्च ऑक्सीकरण अवस्था में इनके ऑक्साइड, तो हम कहेंगे भाई अम्लीय होगा। उच्च ऑक्सीकरण अवस्था में इनके ऑक्साइड क्या है, अम्लीय। और लोअर oxidation state में तो एक दो इलेक्ट्रॉन छोड़ा है तो भी हम कहते हैं तीन भी छोड़ सकता हूँ, चार भी छोड़ सकता हूँ, पांच, अभी तो देने की नीयत है, है ना। तो इलेक्ट्रॉन को दान करने वाला क्या होता है, क्षार। तो लोअर oxidation state में ऑक्साइड की क्षारीय प्रकृति, हायर oxidation state में ऑक्साइड की अम्लीय प्रकृति, है ना। और बीच में तो फिर बीच में हम कहेंगे उभयधर्मी, एम्फोटेरिक। तो मध्यवर्ती ऑक्सीकरण अवस्था में इनकी जो प्रकृति है वो एम्फोटेरिक होती है, उभयधर्मी होती है। उभयधर्मी मतलब अम्ल आएगा तो क्षार बन जाएगा, क्षार आएगा तो अम्ल बन जाएगा, ठीक है। तो अभी दिया भी था मैंने, एक शॉर्ट्स भी बना के दिया था तुम लोगों को, उभयधर्मी ऑक्साइड, याद करो बेमन जनसन अल्पप सब, है ना, वो देखना आप, वो उसमें क्वेश्चन आता भी। अब देखो क्रोमियम में आ जाओ, तो यहाँ क्रोमियम देखो, क्रोमियम एक्स हो गया, ऑक्सीजन माइनस टू, तो यहाँ ऑक्सीकरण अवस्था दो है भाई, यहाँ तुम निकालोगे तो एक्स बराबर तीन आएगा, आएगा ना, two x minus two into three equals to zero, यहाँ एक्स बराबर चार आएगा, यहाँ एक्स बराबर छः आएगा। तो देखो अधिकतम ऑक्सीकरण अवस्था छः है, निम्न ऑक्सीकरण अवस्था दो है। तो हमने क्या लिखा था कि जब निम्न ऑक्सीकरण अवस्था होगी तब तो ये क्षारीय प्रकृति के होंगे, तो सी आर ओ तो क्षारीय है, और अधिकतम ऑक्सीकरण अवस्था होगी तो हम कहेंगे तब ये अम्लीय प्रकृति के होंगे, तो C R O three acidic है। अब अगर बीच की स्टेट की बात कर रहे हो, प्लस थ्री प्लस फोर मध्यवर्ती ऑक्सीकरण अवस्था, तो हम कहेंगे मध्यवर्ती में ये उभयधर्मी एम्फोटेरिक उभयधर्मी प्रकृति के हैं। ठीक है, फिर इधर आ जाओ तो देखो यहाँ एम एन प्लस टू है, यहाँ प्लस थ्री है, यहाँ एक्स बराबर चार है, यहाँ छः है और M N two O seven में ऑक्सीकरण अवस्था सात है। ठीक है, तो हमने तो पहले ही बोला था कि अगर आप लोअर की बात करेंगे निम्न ऑक्सीकरण अवस्था तो ऑक्साइड अम्लीय है, तो ये अम्लीय मिलेगा, है ना। यहाँ तो हम कहेंगे उभयधर्मी, ये उभयधर्मी, और हाईएस्ट तो हम कहेंगे अम्लीय। उल्टा लिख दिया, सॉरी, लोअर oxidation state है ना, यहाँ पे क्या होगा क्षारीय। ठीक है, इंटरमीडिएट में उभयधर्मी और हाईएस्ट तो हाईएस्ट में हम कहेंगे अम्लीय हो जाएगा। M N O, M N two, M N O three, M N two O seven, उच्च ऑक्सीकरण अवस्था है छः और सात तो एसिडिक, ये इंटरमीडिएट है तो एम्फोटेरिक, और ये लोएस्ट है तो क्षारीय। क्लियर? तो निम्न ऑक्सीकरण अवस्था में क्षारीय होते हैं, उच्च में अम्लीय होते हैं, मध्यवर्ती हैं तो उभयधर्मी होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्या है हमारे पास? तो अगला क्वेश्चन है आपके पास कि भाई क्या कारण है कि संक्रमण तत्व केवल ऑक्साइड और फ्लोराइड में ही उच्चतम ऑक्सीकरण अवस्था दर्शाते हैं। जैसे देखो ऑस्मियम टेट्राऑक्साइड एक ही संक्रमण तत्व है जिसमें आठ ऑक्सीकरण अवस्था मिल रही है, आठ होती ही नहीं है, सात तो हाईएस्ट है, लेकिन ऑस्मियम टेट्राऑक्साइड है ना, ऑस्मियम जो है देखो double bond O, double bond O, double bond O और अगेन डबल बॉन्ड ओ, बंद दिखे, आठ बंद बना रहा है। फिर के एम एन ओ फोर में आ जाओ तो के एम एन ओ फोर में M N O four minus है ना, तो हम कहेंगे देखो M N double bond O, double bond O, double bond O और ओ माइनस, सात बंद बना रहा है, है ना। फिर K two C R two seven आएगा, उसमें बता दूंगी, उसमें छह ऑक्सीकरण अवस्था है, तो हम कहेंगे हाँ भी यहाँ तो हाईएस्ट आ रही है आठ, किसी में भी नहीं होती इसमें, और एक रुथीनियम में देखने को मिलेगी। के एम एन ओ फोर में oxidation state सात, तो ये दोनों मुझे ऑक्साइड्स में देखने को मिली, फ्लोराइड्स में भी मिल जाती है, है ना, M N F six, M N F seven मिल गया तो फ्लोराइड्स में भी मिल रही, तो क्यों भाई तो हम कहेंगे देखो क्या खास बात है ऑक्साइड फ्लोराइड में, क्या खास बात है? तो एक तो उच्च विद्युत ऋणी, हाईएस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिविटी फ्लोरीन और देन ऑक्सीजन, तो उच्च विद्युत ऋणी और आकार सबसे छोटा, लेफ्ट टू राइट जाओगे आकार तो घट जाता है, तो हम कहेंगे उच्च विद्युत ऋणता है, आकार इनका न्यूनतम है। फिर ये क्या है, इलेक्ट्रॉन खींचने में विश्वास रखते हैं, तो अगर इलेक्ट्रॉन खींचेंगे तो अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन आकर्षित करेंगे, है ना, तो खुद का अपचयन दूसरे का ऑक्सीकरण, तो इतना ज्यादा ऑक्सीकरण करेंगे तो बेचारा हाईएस्ट में पहुंच जाएगा। तो तीन रीजन है कि आपको फ्लोराइड और ऑक्साइड हाईएस्ट oxidation state दिखाते हैं। क्या आंसर दोगे कि आकार सबसे छोटा है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज्यादा है और स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग नेचर, प्रबल ऑक्सीकारक सामर्थ्य है, इसलिए ये जिसके साथ भी होंगे वो अपनी हाईएस्ट oxidation state में चला जाएगा। देख लो जैसे ये तो मेटल है H two S O four, sulphur की छह ऑक्सीकरण अवस्था तो एस ओ फोर में, एस एफ सिक्स में, है ना, फिर P C L five, phosphorus पांच बना रहा है ना तो पी सी एल फाइव में, पी एफ फाइव है या एच थ्री पी ओ फोर है, ठीक है ना। तो हाईएस्ट oxidation state हैलाइड्स में, उसमें भी स्पेशली फ्लोराइड्स में और ऑक्साइड्स में होती है, ठीक है। अब लास्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं कि ऑक्सीकारक सामर्थ्य, ऑक्सीकारक सामर्थ्य आपको इन तीनों में बताना। तो देखो यहाँ oxidation state निकालते हैं, है ना, M N O four minus में एम एन का ऑक्सीकरण अवस्था, M N X oxygen minus दो, चार है तो चार से मल्टीप्लाई करो तो यहाँ एम एन का oxidation state है सात। यहाँ देखो दो chromium two X oxygen minus two, है ना, एक्स बराबर आ जाएगा छः। और यहाँ देखो vanadium X oxygen minus two, two से मल्टीप्लाई करो इक्वल्स टू प्लस वन, क्योंकि पूरे का आवेश प्लस वन है, तो एक्स बराबर आएगा तीन। अब ध्यान से देखो सात छह और तीन, ऑक्सीकारक सामर्थ्य, नाम से क्या लग रहा है, ऑक्सीकारक दूसरे का ऑक्सीकरण करेगा। क्या भाई, ऑक्सीकारक दूसरे का ऑक्सीकरण करेगा, खुद का क्या होगा, अपचय। मतलब इसको तो इलेक्ट्रॉन खींचने, क्या अब मेरे देने की हिम्मत नहीं, अब मेरे को इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो वो तभी होगा जब ऑक्सीकरण अवस्था उच्चतम होगी। तो अगर कोई तत्व अपनी अधिकतम ऑक्सीकरण अवस्था में है, हाईएस्ट oxidation state में है, तो वो प्रबल ऑक्सीकारक होगा कि भाई अब तो मुझे दे दो इलेक्ट्रॉन, अब मैं तो इलेक्ट्रॉन देने की स्थिति में नहीं हूं। तो हाईएस्ट oxidation state मुझे यहाँ मिला है ना, तो M N O four minus, तो हम पढ़ते तो हैं केमिस्ट्री में, ऑर्गेनिक में नहीं पढ़ा कि एम एन ओ फोर प्रबल ऑक्सीकरण अवस्था, प्रबल ऑक्सीकारक। फिर K two C R two O seven, यहाँ तो मुझे डाइक्रोमेट ही लिखना है, C R two O seven minus two, और उसके बाद में वी ओ टू प्लस।
ठीक है, ये तो ये इनका हो गया ऑक्सीडाइजिंग स्ट्रेंथ का ऑर्डर। क्लियर है, समझ में आ गया? तो आज तुम्हारी थियरी थोड़ी ज़्यादा ही होगी, है ना। तो चलो अब मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। फिर वही कहूँगी, वीडियो अभी तक हो मेरे साथ, इसका मतलब समझ में आ रहा है तुम्हें, काम बन रहा है तुम्हारा, तो एक लाइक तो बंद कर ही दो। जाने से पहले पहले एक लाइक करो, एक दोस्त के साथ शेयर कर लो, कम से कम एक फ्रेंड के साथ शेयर कर लो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम इसी टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए। Till then keep studying, keep practicing and bye bye.